हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टो यूर चैनल, वाट्स कुकिंग विद उस, हाज हम बनाएंगे गी, सबसे पहले दूद को उबाल कर देंगे, लो फ्लेम पर मैंने बफ़ेलो मिल्क लिया है, बॉइल होने के बाद दूद को तंडा होने दीजिए, जब दूद तंडा हो जाए दूद को फ्रिज में रखे, 5 तो 6 हार्स और ओवरनाइट भी रख सकते हैं, अब दूद को फ्रिज में से निकाले, मालाई को पोल या एटाइट कंटेनर में जमा कर दीजे और फ्रीजर में स्टोर करके रखे, जब आपको गी बनाना होत तब सारा स्टोर किया हुआ मलाई फ्रीजर से बाहर निकाली और उसे रूम टेंपरेचर पे आने दीजिए, अब मलाई को बर्तन में डालिए, गैस को मीडियम फ्लेम पर रखिए, बीच बीच में स्टेर करते रहना जब आपको मलाई में बॉल दिकेगा, कंटिन्यू स्टेर करने से मलाई बर्तन में नहीं चिपकेगा, जब मलाई का कलर एलो हो जाएगा तब गैस को लो फ्लेम पर रखिए, जब गी कलर गोल्डन ब्रॉन हो तो समझ लेना की गी रेडी हो गया है, अब गैस बंद कीजिए, गी जब गरम हो तब स्टेनर से चाण लीजिए, गी कूल्डन होने के बाद गी को एटाइट कंटेनर में डाल किये रखिए, और फिज में रखिए, खिए बगके जे बाद रखिए, जब ग्रण टो तर किए, जब गी लीजिए, प्लीस लाइक, शेर और सब्सक्राइब